नमस्कार। I am retired Group Captain P Anand Naidu. Shri Mukesh Sharma ji जो हमारा मित्र हैं और दूरदर्शन में जब हम काम करते थे उस समय के साथी रहे हैं, उन्होंने हाल में एक लघु कहानी का श्रृंखला शुरू किए हैं। इन कहानियों के जरिए वो अनेक विषयों पर छोटे छोटे कहानी बनाते हैं और लोगों के बीच में ले जाते हैं। इन कहानियों से छोटे छोटे प्रॉब्लम्स से लेकर बड़े बड़े प्रॉब्लम्स को वो एड्रेस करने की कोशिश करते हैं। We at ISAC are happy to announce that we are collaborating with Shri Mukesh Sharma ji in utilizing his expertise and adeptness in creating and making these short stories towards awareness on cybersecurity and cybercrimes. We are confident that these series of short stories will benefit a large number of children, women, and all netizens. हम श्री मुकेश शर्मा जी को बधाई देते हैं। धन्यवाद।
स्वागत है आपका अनोखी और अद्भुत कहानियों के इस मंच पर। आज की कहानी एक अनयूजुअल लव स्टोरी है with a mind blowing twist at the end. ये सत्य कथा है और इस कहानी का जन्म Kerala के गाँव में 55 वर्षीय Sudarshanan Pillai के घर में हुआ था। 5 जनवरी की सुबह मंदिर से दर्शन के बाद जब सुदर्शन अपने घर लौटे तो उन्होंने देखा कि उनकी 22 साल की बेटी Reshma एक नवजात शिशु को गोद में लेकर खड़ी थी। उसे वो शिशु घर के पास सूखे पत्तों के ढेर में मिला था। ये बात Reshma ने अपने पिता और अपने पति Vishnu को बताई। शिशु जीवित था। खबर फैलते ही गाँव की भीड़ उमड़ पड़ी। एक एंबुलेंस आई और नवजात शिशु को अस्पताल ले गई। इस बीच Sudarshanan Pillai के घर पर police, स्वास्थ्य और dog squad की यूनिट्स नवजात शिशु को डंप करने वाले व्यक्ति की पहचान करने में जुट गए। शाम तक बुरी खबर आ गई कि बच्चे की मौत हो गई। police ने हत्या का मामला दर्ज किया और गाँव में गर्भधारण के बारे में पता लगाने के लिए कार्यकर्ताओं को भी तैनात किया। गाँव के क्षेत्र में किए गए कॉल के सेल फोन टावरों को ट्रैक करते समय CCTV फुटेज और आसपास के अस्पतालों में पूछताछ की गई, मगर कुछ भी पता नहीं चला। तब police ने क्षेत्र में संदिग्ध व्यक्तियों के रक्त के नमूने लेकर DNA परीक्षण की शुरुआत की और इस बीच Kerala राज्य में विधानसभा के चुनाव घोषित हो गए और जाँच अधिकारियों को इलेक्शन ड्यूटी में लगा दिया गया। परिणाम स्वरूप DNA के रिजल्ट्स हाथ में आते आते 6 महीने बीत गए और फिर 22 जून को police ने Sudarshanan Pillai के घर पर आकर उसकी बेटी Reshma को उसके नवजात शिशु की हत्या के आरोप में गिरफ्तार कर लिया।
डीएनए परीक्षण के परिणाम से यह साबित हो गया था कि मृत नवजात शिशु Reshma और उसके पति Vishnu का था। लेकिन Vishnu सहित सारा परिवार दंग रह गया। उन्हें यह भी पता नहीं था कि Reshma गर्भवती थी। जैसे जैसे मामला आगे बढ़ा, पुलिस ने महसूस किया कि गर्भावस्था को छिपाने के पीछे Reshma का गहरा मकसद था। हिरासत में Reshma ने स्वीकार किया कि उसने अपने नवजात बेटे को आनंदू नाम के एक व्यक्ति के साथ भाग जाने के लिए डंप कर दिया था। आनंदू से उसने फेसबुक पर दोस्ती की थी। पुलिस ने जब आनंदू की तलाश शुरू की तो एक और मोड़ आया। Reshma की गिरफ्तारी के दो दिन बाद Reshma के पति Vishnu के परिवार की दो महिलाओं ने आत्महत्या कर ली थी। मतलब कहानी में एक नया ट्विस्ट। Sudarshanan Pillai के अनुसार उसे इस बात का बिल्कुल भी संकेत नहीं था कि Reshma गर्भवती थी। पुलिस की पूछताछ के दौरान Reshma ने खुलासा किया कि वो अपनी कमर के चारों ओर एक कपड़े की बेल्ट बांधती थी और फिर अपने पेट पर बॉडी शेपर लगाती थी, जो उसके पेट को बाहर निकलने से रोक देता था। इतना ही नहीं, पति के साथ शारीरिक संबंध से बचने के लिए वो कमर दर्द और मानसिक, मासिक धर्म का बहाना भी दिया करती थी। अपने फेसबुक के मित्र आनंदू के साथ एक नए जीवन की शुरुआत करने की चाह ने Reshma ने अपने नवजात शिशु को डंप करने में कोई भी दया नहीं दिखाई। Reshma ने आनंदू के साथ फेसबुक और सोशल मीडिया पर सैकड़ों टेक्स्ट मैसेजेस का आदान प्रदान किया था, मगर वो आनंदू से कभी मिली नहीं थी और ना ही उसे, उससे कभी बात की थी। एक बार हाँ, वो उससे मिलने के लिए गांव से पंद्रह किलोमीटर दूर एक समुद्र तट के शहर पर जाने के लिए तैयार हो रही थी, मगर जब किसी ने उसके पति Vishnu को बताया तो Reshma को वो यात्रा रद्द करनी पड़ी। Reshma का जुर्म कबूल करने के बाद आनंदू को ट्रैक करना पुलिस का लक्ष्य बन गया था। Reshma द्वारा मिस्ट्री मैन आनंदू से बात करने वाले फोन और सिम कार्ड की छानबीन, सिम कार्ड की छानबीन करने के बाद पुलिस ने Vishnu के बड़े भाई रंजीत की पत्नी तेईस वर्षीय आर्या का पता लगाया। जब पुलिस ने आर्या को नियमित पूछताछ के लिए बुलाया तो आई नहीं, बल्कि दोपहर से लापता हो गई। उसी दिन Vishnu की बहन बाईस वर्षीय ग्रीष्मा भी गायब हो गई और बाद में CCTV फुटेज में दोनों महिलाओं को गांव के तेज धारा वाली नदी के पास एक सड़क पर चलते हुए देखा गया और फिर पुलिस ने पाया कि नदी के पास के इलाके में उनके सेलफोन के सिग्नल्स अचानक बंद हो गए थे। एक दिन बाद गोताखोरों की टीम ने दोनों महिलाओं के शवों को नदी से बाहर निकाला। ये Vishnu के परिवार की वही महिलाएं थीं जिन्होंने आत्महत्या की थी। कथित तौर पर आर्या द्वारा छोड़े गए एक सुसाइड नोट में लिखा था, मैंने कभी किसी को जानबूझकर धोखा नहीं देना चाहा। मैं अपने पति रंजीत के साथ बहुत खुश थी, लेकिन मैं एक शिशु की हत्या के मामले में पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए जाने को सहन नहीं कर सकती। हो सके तो मुझे माफ करें। पुलिस ने शुरू में माना कि Reshma को उसके बच्चे को डंप करने में मदद में आर्या और ग्रीष्मा का हाथ था, क्योंकि तीनों एक दूसरे के बहुत करीब थे। लेकिन मृत ग्रीष्मा के दोस्त की गवाही ने मिस्ट्री मैन आनंदू की पहचान का खुलासा किया और यह भी पता चला कि दोनों महिलाओं ने अपना जीवन समाप्त करने का विकल्प क्यों चुना।
दरअसल ग्रीष्मा और आर्या ने Reshma के साथ प्रैंक करने के लिए नकली आईडी का उपयोग करके आनंदू होने का नाटक किया था। वे दोनों Reshma को इस नकली आनंदू के चक्कर में लुभाने में कामयाब रहे, लेकिन वे दोनों ये नहीं जानते थे कि Reshma गर्भवती थी और वो अपने बच्चे को डंप करके सो कॉल्ड आनंदू के साथ भाग जाने वाली थी। उन्हें इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि सोशल मीडिया पर किया गया ये मजाक का ये अंत होगा, इतना विनाशकारी परिणाम होगा। कहानी खत्म। हाँ खत्म। आइए देखते हैं क्या सिखाया इस रहस्यमय कहानी ने हमें। यही कि हंसी मजाक की अपनी एक सीमा होती है, अपना एक दायरा होता है। ऐसा मजाक किस काम का जिससे बसे बसाए घर उजड़ जाएं, लोगों की जिंदगी खत्म हो जाए। अभी हाल में मैंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो देखा था जिसमें एक युवक और एक युवती एक दूसरे का हाथ पकड़कर झील के सामने खड़े थे। तभी वहां एक दूसरी महिला आती है और युवती को पीछे से झील में धकेल देती है। युवक दूसरी महिला के साथ चला जाता है। क्या संदेश देगा ये सोशल मीडिया का वीडियो? यही कि आप जिसे चाहते हैं उसे धोखा देने की अनुमति है और ऐसा करना ठीक है। कितना गलत है, क्योंकि आप लोगों को धोखा देना सिखा रहे हैं और यही एक रिश्ते की सबसे बुरी चीज होती है। अंत में केवल यही कहूंगा कि सोशल मीडिया के गलत इस्तेमाल से बचें। अगली बार फिर एक नई कहानी, फिर एक नई सीख।